तो चलो प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन देखो नीट वालों का लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे error, if error in the measurement of the radius of a sphere one percent, what be error in the measurement of the volume. अगर तुम देखोगे तो जो radius है उसमें वन परसेंट की error आ रही है, तो volume of sphere क्या होता है, volume होता है four by three pi r cube, ठीक है। तो यहाँ से फोर बाई थ्री, ये वाली जो फोर बाई थ्री है एक प्योर नंबर है, इसमें कभी कोई error आ ही नहीं सकता, नो error, ठीक है। तो इसमें कभी error नहीं आया, तो इसको मैं ऐसे ही आ, जब इसका डे, डेरिवेटिव करोगे तो इसमें जीरो आएगा, तो ये ऐसे जी, जी डायरेक्ट जीरो से नहीं मल्टीप्लाई करेंगे, वो सब में आएगा, तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। तो volume में error delta V upon V और परसेंटेज error दिया तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लूँ, और ये three times delta R upon R hundred से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो ये कहते हैं radius में error. Radius में error मतलब इसकी वैल्यू दी हुई है, ठीक है ना, तो three multiplied by one percent, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि थ्री परसेंट का error आएगा किस में, volume में। सी ऑप्शन करेक्ट है। Thank you, bye bye, take care.